और Ukraine की जंग का आज तेरहवां दिन है। इस बीच युद्ध विराम को लेकर दोनों देशों के बीच तीसरे दौर की बातचीत भी बेनतीजा रही है। बेलारूस में हुई इस बातचीत में युद्ध के बीच लोगों को निकालने के लिए Ukraine में ह्यूमन कॉरिडोर बनाने पर सहमति नहीं बन पाई। इधर Ukraine ने रूस के Major General विटेली गेरासिमोव को मार देने का दावा किया है। खबर के मुताबिक खार्किव के खार्किव के पास Ukraine और रूस की सेनाओं के बीच जंग में गेरासिमोव के मारे जाने की खबर सामने आई है, जबकि Ukraine पर लगातार रूसी बमबारी के बीच लोग अपनी जान बचाने के लिए देश छोड़ रहे हैं। इनमें बच्चे, बुजुर्गों से लेकर बीमार तक शामिल हैं। आपको बता दें कि अब 10 मार्च को दोनों देशों के विदेश मंत्रियों की मुलाकात होगी।